अब लिखा है is the function defined by this a continuous function, पूछ रहा है, यानी तुम्हें L H L R H L निकालना है उस पॉइंट पे वन पे, और लेस देन ग्रेटर देन पे तो आएगा ही कंटिन्यूअस, तो मतलब अल्टीमेट वही चीज पूछना चाह रहा है कि कंटिन्यूअस है या नहीं है। तो इस तरीके के क्वेश्चन है। फिर आगे 14 में क्या है, discuss the continuity of the function where f is defined, यानी जहां पे एफ बोला गया है डिफाइन करने के लिए बस उसी में बताना है, उससे आगे उधर उधर नहीं बताना है। तो ये डिफरेंट सेगमेंट होगा, इसको हम कल करें, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे जब भी आप देखोगे। तो ये और कंप्लीट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13 इस पार्ट के लिए। तो देखो इसमें क्या होगा, अगर ये नंबर लाइन है कहां पे, 1 पे, तो 1 का लेफ्ट जो है और 1 का जो राइट है, ग्रेटर देन 1 पे फंक्शन क्या है एक्स माइनस फाइव, और लेस देन पे क्या है एक्स प्लस फाइव, ये इस तरीके से दे रखा है। X less than equal to 1 पे क्या है एक्स प्लस फाइव, और एक्स ग्रेटर देन 1 पे क्या है एक्स माइनस फाइव, यही तो है। I hope आपको ये चीज क्लियर चल रही होगी कि लेस देन 1 पे ये है और ग्रेटर देन 1 पे ये है, ठीक है। अब अगर मैं यहां पे केस बनाऊं तो केस 1, तो at x equal to 1 पे लेना पड़ेगा एक, फिर केस 2, फिर एक केस 3। तो केस 3 केस 2 की बात करूं तो केस 2 में हम ले लेंगे x जो है वो लेस देन 1 है, केस 3 में x ग्रेटर देन 1 है। तो लेस देन 1 पे फंक्शन क्या होगा, देखो 1 से कम पे कौन सा है x प्लस फाइव है, कैसा फंक्शन है पॉलिनोमियल है, continuous at x less than 1। Greater than 1 पे 1 से आगे कौन सा फंक्शन है x माइनस फाइव है, पॉलिनोमियल है, कंटिन्यूअस होगा कहां पे ग्रेटर देन 1 पे। तो यहां तक तो कंटिन्यूअस आ रहा है। 1 पे लेफ्ट राइट अलग अलग है तो एल एच एल लेना पड़ेगा, तो L H L limit x tends to 1 minus, 1 minus पे फंक्शन x प्लस फाइव है तो 1 पुट करा तो 1 प्लस फाइव कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा। और आर एच एल जब निकालेंगे तो लिखेंगे limit x tends to 1 plus x minus five, तो 1 रखोगे तो ये माइनस फोर आ रहा है, तो L H L R H L equal नहीं है तो डिसकंटिन्यूअस हो गया। तो फाइनली ये फंक्शन जो है कहां पे डिसकंटिन्यूअस हो गया at x equal to 1 पे। तो लिख भी देना कि L H L not equal to R H L, इसलिए डिसकंटिन्यूअस है। तो I hope इतने सारे क्वेश्चंस करने के बाद आपको एक अप्रोच तो बनी गई होगी क्या हो रहा है इन क्वेश्चंस में, ठीक है। आगे का पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे, तो जो भी इस चैनल पे नए हैं तो वो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, आप लेटेस्ट वीडियो में देखोगे तो मिल ही जाएंगे आपको लेक्चर सारे, ठीक है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत काम आई हो, मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको सारी चीज़ एक्सप्लेन कर दूं जहां जहां कंफ्यूजन है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है, जिससे मुझे सपोर्ट मिलता है और लगता है कि यार बच्चों को समझ में आ रही है सारी चीज़, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूँ कि आप सभी सफल हों। धन्यवाद।